Friends, आप सभी का बहुत बहुत सवागत है Android Tech Channel पर जैसे कि आप इस रेट बटन को देख रहे हैं इस रेट बटन को दबाईए और सब्सक्राइब कीजिए Android Tech Channel को और साथी साथ इस बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए हमारे लेटरस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए Hello Friends, आप सभी का बहुत बहुत सवागत Android Tech Channel पर और Friends, आज के इस वीडियो में भी आपके लिए कुछ है गुद न्यूज तो आप इस वीडियो को देख तरीजिए तो विडाउट वेस्टिंग नीमोर टाइम, लेट्स केर स्टार्टिए Friends, अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको बता दू के Samsung ने ओन एट और Samsung Galaxy J7 Prime J7 2016 को पहले ही NoCut Update में अपडेट कर दिया है यहां पर रही है तो Samsung Galaxy on next तो मैं आपको बता दू कि Samsung Galaxy on next वे भी जो है आज अपडेट आ चुका है जो कि है NoCut का और आप देख सकते हैं 1149 अपडेट था इस अपडेट कंदर सेम तो सेम वही फीचर एटो जेड वही फीचर वही उसर इंटरफेस मिलता है जो कि आपको Samsung Galaxy J J7 Prime में तो friends मुझे से काफी वियर व्यूवर्स ने पूछा था कि on next or J7 Prime बिल्कुल Sam phone है और में अपडेट क्यों आया है तो मैं friends आपको बता दू कि एक दू दिन का time लगता है क्योंकि model number change करने में होना है I hope थोड़ा पर time तो लगता ही होगा क्योंकि एक firmware create करना होता है त time missing feature की नहीं अगली वीडियो मैं आपको इसके features के बारे मैं बताओंगा क्या है और क्या नहीं है friends अगर आप भी है on next के user तो आप जल्दी सी किजिए अपने mobile को नोगट में update और friends एक वीडियो जो मैंने पहले वीडियो पनी बना कर दाली थी कि Samsung Lexi J7 Prime में जो problems है वो सभी क on next की है और I think इसकी वीडियो क्वालिटी जए इतनी खास नहीं मिलेगी वीडियो बनाओ अपने mobile से edit करके तो अगर आप मुझे बताओ नीचे comments में क्या interested हो कि mobile से आपको कोई video edit हो जाए तो मैं अगली वीडियो में आपको यही बताओंगा अगर आप interested हो तो मैं अगली व अगली वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए अपने फ्रेंड के साथ में अगर आप नहीं है तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर दो सब्सक्राइब मत भूलिएगा और थैंक्स पर वाचिंग तेंक्यो वारिव मच्छ देट्स वाल आप इस वीडियो सो मिलते हैं मोजल अधर झाल